एग्जैक्टली वही आरएसएस करती है जैसी जायनिस्ट ताकतें करती है। ये हालत कर दी है इसराइल देश की बेंजामिन नेतन्याहू। वही काम देश के साथ MODI जी कर रहे हैं। भारत में भी ज्यादातर लोग MODI जी की छप्पन इंच की छवि समझ चुके हैं कि ये सारी करप्शन देश में, सारे करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ दिए MODI जी ने, सारे देश हित के खिलाफ काम करके ऐसा काम कर दिया कि ऐसे ऐसे देश के खिलाफ काम करने वाले प्रधानमंत्री भारत में कोई आज तक आए ही नहीं। इसराइल की जनता खुद बेंजामिन नेतन्याहू से इस्तीफे की मांग कर रही है कि तुमने अपने जाती फायदे के लिए देश का बेड़ा गर्क कर दिया। बेंजामिन नेतन्याहू विश्व में एक अकेले नेता ऐसे हैं कि युद्ध के टाइम में भी लोग बोल रहे हैं तुम बेईमान हो, तुम चोर हो, तुम मूर्ख हो, तुम देशद्रोही हो, इस्तीफा दो। खुद MODI जी को देख लीजिए, जो इतने अच्छे ADANI जी की वजह से इतने अच्छे मित्र हैं बेंजामिन नेतन्याहू के, उनको भी बोलना पड़ रहा है अब मजबूरी में आके कि जो हत्याएं हो रही हैं उसकी हम भर्त्सना और निंदा करते। बेहद डरपोक होते हैं सारे, मतलब सबसे ज्यादा अगर डरपोक कोई कम्युनिटीज हैं तो वो जायनिस्ट और मनुवादी ताकतें जो होती हैं, आरएसएस के लोग जो है, ये दुनिया के सबसे ज्यादा डरपोक और सबसे ज्यादा नाकारा, सबसे ज्यादा इनकॉम्पिटेंट लोग होते हैं। ये जायनिस्ट ताकतों से सीखे काम कर रहे हैं, दोनों में गठजोड़ हो चुका है। जैसे यहाँ पैसे के बल पे सरकारें तोड़ी जाती थी ना, वहां भी भ्रष्टाचार के बल पे ये बेंजामिन नेतन्याहू साहब ने बड़ी मुश्किल से भ्रष्टाचार पे और करप्शन करके वहां पे मेजोरिटी हासिल की। MODI जी के ADANI जी को भी खुद इसराइल में भी अरेस्ट होना पड़ेगा हाइफा पोर्ट के लिए। मैं आज ये आप लोगों के सामने बता रहा हूँ, खुद इसराइल में भी ADANI जी अरेस्ट होंगे, भारत में तो अरेस्ट होंगे ही होंगे, क्योंकि उनके भ्रष्टाचार के जो कारनामे हैं वो रुक ही नहीं रहे हैं और ओवरफ्लो हो रहे हैं दिन ब दिन।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. जिस तरीके से फ़िलिस्तीन और इसराइल के बीच बीते दिनों से युद्ध चल रहा है, सवा महीने से ज़्यादा हो चुका है और जो मुस्लिम, अ, मुस्लिम लोग हैं और मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो फ़िलिस्तीन के साथ है, लेकिन वहीं देखा जाए दूसरी तरफ जो भारत देश के प्रधानमंत्री हैं वो इसराइल का साथ दे रहे हैं। तो इसी को लेकर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद है महम-, MEHMOOD PRACHA जी। तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, इसराइल का साथ नहीं दे रहे हैं प्रधानमंत्री जी। प्रधानमंत्री जी बेंजामिन नेतन्याहू और उनके जो जायनिस्ट दोस्त हैं, जायनिस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जैसे, और मनुवादी इंडस्ट्रियलिस्ट है ADANI जैसे, और दूसरे पूरे दुनिया में उनका साथ दे रहे हैं। खुद इसराइल की जनता, खुद यहूदी धर्म को मानने वाले सबसे बड़ी संख्या में PROTEST अगर हो रहे हैं कहीं तो वो खुद इसराइल के अंदर हो रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ। यानी कि इसराइल की जनता खुद बेंजामिन नेतन्याहू से इस्तीफे की मांग कर रही है कि तुमने अपने जाती फायदे के लिए देश का बेड़ा गर्क कर दिया और अपने करप्शन को छुपाने के लिए आप देश की न्यायिक व्यवस्था को भी बदलने चले हो। तो जो मिस्टर सिक्योरिटी की इमेज उन्होंने बना रखी थी वो ध्वस्त हो चुकी है। वो सारा झूठ और ढकोसला साबित हो चुका है। जैसे कि MODI जी की छप्पन इंच की जो इमेज है वो आज कहाँ चली गई? CHINA ने 2000 किलोमीटर जगह छीन ली हमारी। और आतंकवाद किसी भी जगह, देश के किसी भी कोने में आतंकवाद कम नहीं हुआ, ज़्यादा ही हुआ है। कश्मीर में धारा 370 हटाने की वजह MODI जी और अमित शाह जी ने क्या बताई थी? आतंकवाद कम करने के लिए। आतंकवाद तो कश्मीर में ज़्यादा हो गया। तो ये जो झूठ बोल के अपने आप को लार्जर देन लाइफ और ये जो क्रिमिनल मीडिया, जो जायनिस्ट मीडिया है और उस तरीके से मनुवादी मीडिया है, उसके ज़रिए अपनी इमेज जो नहीं है वो बनाने की जो प्रक्रिया है, उसके चक्कर में वहाँ के लोग PROTEST कर रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ। और भारत में भी ज़्यादातर लोग MODI जी की छप्पन इंच की छवि समझ चुके हैं कि ये सारी करप्शन देश में, सारे करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ दिए MODI जी ने, सारे देश हित के खिलाफ काम करके ऐसा काम कर दिया कि ऐसे ऐसे देश के खिलाफ काम करने वाले प्रधानमंत्री भारत में कोई आज तक आए ही नहीं।
लेकिन जिस तरीके से नेतन्याहू कह रहे हैं ना कि युद्ध नहीं रुकेगा, लेकिन इसका भुगतान वहीं के इसराइल के लोगों को, महिलाओं को और बच्चों को करना पड़ रहा है।
देखिए अभी क्या कर क्या हो रहा है कि इसराइल की जो सेना है वो टैंकों से अपने और हेलीकॉप्टर्स से और हवाई जहाज़ों से ज़मीन पे पैर रखने को तैयार नहीं है। एक ऐसे ऐसे लोगों के सामने जो मुट्ठी भर हैं एक, और दूसरा उनके पास हथियार भी घरों में बने हुए या एक बहुत बेसिक हथियार हैं उनके पास, उनके सामने विश्व में ये डींगे मारने वाले कि हमारी सेना बेस्ट इक्विप्ड है, हमारी सेना सबसे ज़्यादा ट्रेंड और बहादुर है, वो फौजी ज़मीन पे पैर रखने से डर रहे हैं। एक इसराइल का फौजी ज़मीन पे पैर रखता हुआ आपको नज़र आया अभी तक? कोई भी ज़मीन जो बूट्स ऑन द वो बोलते हैं ना, putting boots on the surface, एक एक फौजी किसी भी तस्वीर में नज़र आया आपको इस जंग में? हर एक फौजी अगर वो अपनी वो भी दिखा रहा है ना, वो जो अपनी प्रोपेगेंडा की जो जो वीडियोस बना के भेजते हैं, उसमें भी टैंकों के ऊपर चढ़े हुए फोटो ज़्यादा नज़र आएंगे आपको। तो ये हालत कर दी है इसराइल देश की बेंजामिन नेतन्याहू ने। वही काम देश के साथ MODI जी कर रहे हैं। तो ये ये जो साबित होता जा रहा है, तो इसराइल की जनता इसराइल के प्रधानमंत्री के सबसे ज़्यादा खिलाफ है। पूरी दुनिया में दो धड़े बन चुके हैं। वो धड़े क्या हैं? एक तरफ मुट्ठी भर करप्ट राष्ट्र नेता हैं और दूसरी तरफ देश की जनता है। AMERICA ले लीजिए, BRITAIN ले लीजिए, फ्रांस ले लीजिए, जर्मनी ले लीजिए, कनाडा ले लीजिए, साउथ अमेरिकन और अफ्रीकन कंट्रीज़ की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, वहाँ की तो जो राष्ट्र हेड है, जैसे साउथ AMERICA के जो राष्ट्रीय पॉलिसी है वहाँ की, कि वो फ़िलिस्तीन के साथ हैं और वो इसराइल के साथ उन्होंने अपने संबंध भी विच्छेद कर लिए। जो उस तरह से बहुत सारी आयरलैंड है जैसे, उन्होंने अपने संबंध भी विच्छेद कर लिए। तो इतने सारे देश के जो ईमानदार नेता थे वो तो सब फ़िलिस्तीन के साथ हैं, लेकिन जो लोग इसराइल के साथ उसकी जो ज़ायनिस्ट ताकतों के साथ उसकी करप्शन की वजह से और जो व्यभिचार वो फैलाते हैं पूरी दुनिया में और उसके जो वो सीडीज़ वगैरह बनाने में एक्सपर्ट हैं इजरायली फोर्सेस, तो वो वो लोगों को भी मजबूर होकर अपनी जनता के सामने घुटने टेकने पड़े और फ़िलिस्तीन के हक में उनको रेजोल्यूशंस लाने पड़ रहे हैं, यूएन में वोट दिए जा रहे हैं और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ के भी ज़्यादातर देश जो इसराइल के दोस्त माने जाते थे, जो बेंजामिन नेतन्याहू के MODI जी की तरह दोस्त माने जाते थे, वो भी सब के सब एक स्वर में बेंजामिन नेतन्याहू और ज़ायनिस्ट ताकतों की कड़े से कड़े शब्दों में निंदा ही नहीं कर रहे, बल्कि वार्निंग्स भी दे रहे हैं कि हमें मजबूर होके एक्शन लेना पड़ेगा। तो ये इस बात का सबूत है। यहाँ खुद MODI जी को देख लीजिए, जो इतने अच्छे ADANI जी की वजह से इतने अच्छे मित्र हैं बेंजामिन नेतन्याहू के, उनको भी बोलना पड़ रहा है अब मजबूरी में आके कि सिविलियंस की जो हत्याएं हो रही हैं उसकी हम भर्त्सना और निंदा करते हैं।
लेकिन जिस तरीके से मतलब स्थिति अब ऐसी हो गई है ना कि जो हमास, जो फ़िलिस्तीनी लोग हैं उन्होंने अपने परिवार खो दिए हैं और अब वो जंग में खुद उतरने को हो गए हैं कि वो उतर जाएंगे, लड़ाई करेंगे आगे जाके।
देखिए, सच के लिए, देखिए सच को कभी भी ख़त्म नहीं किया जा सकता, इंसाफ को कभी भी ख़त्म नहीं किया जा सकता, दबाया ज़रूर जा सकता है। तो फ़िलिस्तीन की बहादुर जनता से पूरी दुनिया के लोगों को सीखना चाहिए कि अपने अधिकारों की रक्षा के लिए जो सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल पूरी दुनिया में है, सबसे बड़े जालिम लोग, सबसे बड़ी निर्दयी लोग, ये ज़ायनिस्ट ताकतें होती हैं, जैसे यहाँ पे आरएसएस की ताकतें हैं। ये दोनों ने आपस में हाथ भी मिला रखा है और बहुत सारी चीज़ें वो एग्जैक्टली वही आरएसएस करती है जैसी ज़ायनिस्ट ताकतें करती हैं। तो ये दोनों का आपस का जो गठजोड़ है, उनका चाल चरित्र और चेहरा एक जैसा है। झूठ पे उनकी सारी बातें बुनियाद होती हैं। बुनियादी तौर पे बेहद डरपोक होते हैं सारे, मतलब सबसे ज़्यादा अगर डरपोक कोई कम्युनिटीज़ हैं तो वो ज़ायनिस्ट और मनुवादी ताकतें जो होती हैं, आरएसएस के लोग जो हैं, ये दुनिया के सबसे ज़्यादा डरपोक और सबसे ज़्यादा नाकारा, सबसे ज़्यादा इनकॉम्पिटेंट लोग होते हैं। हाँ, झूठ और ये जो व्यभिचार के बेसिस पे और झूठा प्रचार करने के बेसिस पे ये अपने आप को ताकतवर दिखाते हैं। सात अक्टूबर ने सारा झूठ बेनकाब कर दिया।
जैसे कि MODI जी की छप्पन इंच की छाती बेनकाब हो चुकी है, वैसे बेंजामिन नेतन्याहू को मिस्टर सिक्योरिटी कहते थे। सात अक्टूबर के दिन ये साबित हो गया कि मिस्टर सिक्योरिटी नहीं, वो मिस्टर इनसिक्योरिटी हैं, मिस्टर इम्बेसिल तक बोल रहे हैं वहाँ पे, उनको देशद्रोही बोला जा रहा है, बेवकूफ़, गधा, लुच्चा, लफंगा, ऐसा कौन सा शब्द है जो वहाँ की जनता, आपने वॉर टाइम में देखा ना, हर एक देश की जनता जो है अच्छा या बुरा नेता हो उसके पीछे खड़ी होती है। बेंजामिन नेतन्याहू विश्व में एक अकेले नेता ऐसे हैं कि युद्ध के टाइम में भी लोग बोल रहे हैं तुम बेईमान हो, तुम चोर हो, तुम मूर्ख हो, तुम देशद्रोही हो, इस्तीफा दो। तो इससे पता लगता है कि वहाँ की देश की जनता और खुद लिकुड पार्टी की दो तिहाई जो पॉपुलैरिटी है वो ध्वस्त हो चुकी है। तो वहाँ की देश की जनता उसके खिलाफ खड़ी है और MODI जी ऐसे व्यक्ति के साथ खड़े हैं, तो आप समझ सकते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ADANI जी के जो गोरख धंधे हैं उनकी वजह से MODI जी उनके लिए उनका पक्ष ले रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया की जो जनता है वो मेरे ख्याल से इस समय नब्बे परसेंट से ज़्यादा जनता जो है पूरी दुनिया की वो फिलिस्तीन के साथ है और उनके जुल्मों के खिलाफ है, उनके वॉर क्राइम्स के खिलाफ है और उनको उनके खिलाफ मुकदमे चला के उनको सज़ा दिलवाने के पक्ष में है नब्बे परसेंट जनता इस वक्त दुनिया की।
तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं, मतलब चुनाव नज़दीक हैं और नेतन्याहू मतलब इस, इस मतलब यही कारण हो सकता है कि वो ऐसा कर रहे हो, युद्ध ना रोक रहे हो, चुनाव नज़दीक है, उनकी कुर्सी खतरे में आ गई है।
वो चुनाव तो हार ही चुके हैं, वो चुनाव जीत ही नहीं पा रहे थे, बड़ी मुश्किल से उन्होंने भ्रष्टाचार करके, जैसे यहाँ पे जो देखिए मैं इसीलिए बार बार कह रहा हूँ कि आरएसएस सारी चीज़ें ये जायनिस्ट ताकतों से सीख के काम कर रही है, दोनों में गठजोड़ हो चुका है। जैसे यहाँ पैसे के बल पे सरकारें तोड़ी जाती थी ना, वहाँ भी भ्रष्टाचार के बल पे ये बेंजामिन नेतन्याहू साहब ने बड़ी मुश्किल से भ्रष्टाचार पे और करप्शन करके वहाँ पे मेजोरिटी हासिल की, थिन वेफर थिन मेजोरिटी है उनकी। तो वहाँ की जनता तो उनको पहले ही नकार चुकी है। वो अपने न्यायिक व्यवस्था को चेंज करके, मतलब करप्शन के खिलाफ के उनके खिलाफ केसेस साबित जो हो चुके हैं उनको ख़त्म करने के लिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जो स्ट्रक्चर है जज बनाने की और जजेस के फैसलों को ओवर रूल करने के लिए ही कानून बना डाला कि अगर मेरे खिलाफ भ्रष्टाचार साबित होगा तो तब भी मैं दोषी नहीं होऊंगा, मैं आज़ाद रहूँगा। ऐसे कानून ला रहे थे वो। इसलिए वहाँ की जनता तो उनको पहले ही हटाना चाह रही थी, जैसे MODI जी को यहाँ की जनता हटाना चाह रही है। हाँ, वो ईवीएम के माध्यम से जो वहाँ पर नहीं है, इसीलिए बेंजामिन नेतन्याहू साहब को ज़्यादा परेशानी होती है। भारत में तो वो MODI जी की मदद ईवीएम के माध्यम से कर रहे हैं, तो इसीलिए भी वहाँ की अगर बेंजामिन नेतन्याहू जाएंगे तो कोई अगर वहाँ भी अच्छी सरकार आएगी तो वो ईवीएम का जो गोरख धंधा हो रहा है उसमें भी भारत की मदद या आरएसएस और बीजेपी की मदद नहीं कर पाएंगे। भारत की नहीं, सॉरी, आरएसएस और बीजेपी की मदद ईवीएम के ज़रिए से नहीं कर पाएंगे। और MODI जी के ADANI जी को भी खुद इसराइल में भी अरेस्ट होना पड़ेगा हाइफा पोर्ट के लिए। मैं आज ही आप लोगों के सामने बता रहा हूँ, खुद इसराइल में भी ADANI जी अरेस्ट होंगे, भारत में तो अरेस्ट होंगे ही होंगे, क्योंकि उनके भ्रष्टाचार के जो कारनामे हैं वो रुक ही नहीं रहे हैं और ओवरफ्लो हो रहे हैं दिन ब दिन।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप लोग क्या कहेंगे इस पर, जिस तरीके से इन्होंने इसराइल और फ़िलिस्तीन के बारे में बताया है, आप कितना सहमत हैं हमें ज़रूर बताइएगा और देखते रहें JANHit AWAZ.